जैल से किष्णा फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी गैस की समस्य से सभी लोग कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ परेशान रहते हैं पिछली विडियो में मैंने कबज के साथ अगर गैस रहती हो कॉंस्टिपेशन के साथ अगर गैस की समस्या हो बदहजमे हो तो उसके लिए बहुत ही एक आसान सा फॉर्मुला ट्रिक बताई थी आपको कि आप उसको इस्तमाल करें तो पूरी तरह ठीक हो सकते हैं आज कई अनीमिक पेशन्ट को जिन में खोन की कमी रहती है और उन पेशन्टों को गैस बनती हो या नॉर्मल पेशन्ट को भी अगर गैस बनती है तो वो भी इस फॉर्मुले को इस्तमाल कर सकते हैं कुछ नहीं करना बहुत ही सिंपल सा आसान सा फॉर्मुला है गाओं में पुराने समय में इस फॉर्मुले को बहुत ज़ादा उपयोग किया जाता था और इस आधुनिक युग में गैस बदज में ये सब होने लग गया शुगर वीपी जब पुराना समय था इतना मीठा ख कारी चीज मात्र 25 ग्राम गुड नापने के लिए अगर कोई पैमाना नहीं है छोटी सी गुड की डली खाने के बाद तीनों समय खाएं इससे आपके पेट की गैस बदहजमी पेट का फूलना और साथ में इसका एक बेनिफिट और होगा ये खून की कमी को भी दूर करेगा बहुत से डली रूटीन की प्रैक्टिस में मैं देखता हूँ यहाँ पे बहुत से लोगों को खून की कमी प्लस गैस की समस्या है वो लोग जरूर इस फॉर्मले का इस्तमाल करें और एक बार ट्राई करके देखें रिजल्ट स्लो मिलेगा मानता हूँ दो तिन महीने लगे पर एक बार मिलना शुरू हो गया तो यह पेट की समस्या और खून की समस्या दोनों का निदान एक ही फॉर्मले में हो जाएगा मात्र गुड़ गुड़ खाएं खाने के बाद तीनों टाइम पेट की समस्या खून की समस्या पेट के अफूलना बदजमी सब चीजों से झाल झाल